हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। बहुत सारे बच्चे जो बिल्कुल अभी भी थोड़ा सा डिमोटिवेट हैं और उनके मन में थोड़ा सा अभी कहीं ना कहीं गलत सोच चल रहा है, मन में थोड़ा सा गलत फीलिंग उत्पन्न हो रहा है, उनके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ। प्लीज़ आप लोग अंत तक देखिएगा सभी बच्चे प्लीज़, और इसे शेयर भी करिएगा। कई सारे डाउट यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहली बात तो जो एनुअल एग्जाम को लेकर है प्यारे बच्चों, जो आपके मन में भिन्न भिन्न प्रकार की मनसाएं आ रही हैं, भिन्न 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 प्रकार के आप सुन रहे हो, न्यूज़ देख रहे हो कि आपका एग्जाम पोस्टपेंड होगा, पोस्टपेंड होगा, तो बिल्कुल ये गलत है। ठीक है, एग्जाम पोस्टपेंड होने के चांसेस जो है 99% नहीं है। बिल्कुल एग्जाम आपके 99% एग्जाम पोस्टपेंड होंगे ही नहीं। आपको मैं पहले भी बता रहा था कि इस वर्ष एनुअल एग्जाम लिया जाएगा, इसके पीछे कई सारे रीजन है। हर साल जनरल प्रमोशन के आधार पर आपको रिजल्ट नहीं दिया जा सकता है प्यारे बच्चों, क्योंकि आगे चलकर आपको भविष्य बर्बाद होता है। और आपके यदि इस साल जनरल प्रमोशन हो जाए, आपका पेपर ना लिया जाए, आपके पेपर में गड़बड़ी कर दी जाए, तो आगामी में जो नया जनरेशन आने वाला है वो बच्चा बिल्कुल पढ़ना छोड़ देता है। आप लोगों के साथ भी मैंने देखा कई सारे बच्चे ऑनलाइन ऑफलाइन में जिन बच्चों का जनरल प्रमोशन हो उनका पढ़ने का मन नहीं करता, इसलिए पेपर लेना बहुत जरूरी है और पेपर होगा भी नियत समय में होगा। बोर्ड ने साफ जारी कर दिया है कि आपका पेपर जो है विगत जो डेट दिया गया था यानी 17 फरवरी 18 फरवरी से जो है टेंथ और ट्वेल्थ का एग्जाम वो डेफिनेट है, वो होगा। अब सबसे बड़ी बात है जो बच्चे अभी तक मान लीजिए जो आपका क्वार्टरली एग्जाम हुआ, हाफ ईयरली एग्जाम हुआ और प्री बोर्ड एग्जाम हुआ, इसमें आपका पेपर लीक हुआ, आपका आंसर शीट मिला, आप प्री बोर्ड के आधार पर आप पूरा घर में कॉपी लिखे, उसी आधार पर कई सारे चैनल, कई सारे चैनल, मेरे भाई ही हैं चैनल वाले, मैं किसी का बेइज्जती नहीं कर रहा हूं, ना किसी को कह रहा हूं कि आप गलत मत करो, लेकिन आप लोगों को अवेयर करना चाहता हूं कि जो अभी से ये टाइटल डालने लग गए कि बच्चा लोग ये आपका 100% यही पेपर है, ये देखो पूरा सच पेपर और ये पूरा वायरल पेपर है, इसी को तैयार कर लो। तो आप लोग प्लीज, आप लोगों से एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि बोर्ड इतना भी कमजोर नहीं है यार कि 15 दिन पहले आपको पेपर दे देगा। तो इन चीजों से तो दूर रहें। और ये आप फ्रॉडगिरी, जो फ्रॉडगिरी होने वाला है इस साल, आपको मैं बता दूं बहुत सारे बच्चे फंस भी सकते हैं। क्यों? क्योंकि पिछले साल से अब तक में, पिछले साल से अब तक में जितने भी एग्जाम होते आए हैं उसके पहले पेपर मिल रहे हैं, टेलीग्राम में कहीं-कहीं मिल जाते हैं। अब इसमें फ्रॉडगिरी क्या है, कई सारे बच्चों को फोन आएगा, कॉल्स आएगा, क्योंकि आपके पर्सनल नंबर आपको सबको पता है, आप खुद बांट कर रखे हो कि नोट्स मिल जाए कहीं से, हमको आ, गलत चीजें मिल जाए, हमको आ, मतलब पेपर के पहले हमारा पेपर मिल जाए, सोल्यूशन मिल जाए, तो आपको प्रलोभन दिया जाएगा कि आप 500 रुपए दे दो, 600 रुपए दे दो, पांच पचास रुपए दे दो, 200 रुपए दे दो, आपको हम पेपर दे देंगे। पैसे की मतलब नहीं है यहाँ पर, पैसे की मतलब नहीं, पैसे तो 500 रुपए कुछ नहीं है, एक बच्चे के लिए 500 कुछ नहीं, आजकल नॉर्मल खर्चा है। यहाँ सबसे बड़ी बात है आपके करियर को लेकर है, क्योंकि आप किसी पेपर को 50 रुपए में परचेस, कोई फेक पेपर आपको दे रहा है 50 रुपए में और 50 रुपए में आप पेपर ले रहे हो, ठीक है, 50 रुपए में आप पेपर ले रहे हो और वो पेपर में आपका 5 क्वेश्चन फंसा मुश्किल से, आपके पूरे के पूरे 25 अंक आ रहे हैं, 33 अंक भी नहीं आ रहे हैं 100 में से, तो फिर आप फेल हो जाओगे। ये आपके कैरियर की सवाल है, इसलिए प्लीज आप फ्रॉड से जरूर बचें। और हाँ, आपके पास यार अभी बहुत समय है, 15 दिन मायने रखता है। 15 दिन, आखिर के 15 दिन आप यदि दिन रात मेहनत कर रहे हैं, कोई भी स्टूडेंट होगा ना अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, तो ये मैं गारंटेड कहता हूं यदि आप आज से 15 दिन अच्छे तरीके से मेहनत करते तो फेल तो नहीं होंगे भैया, फेल कभी नहीं हो सकते, फेल कभी नहीं हो सकते, फेल नहीं हो सकते, कोई नहीं कर सकता आपको फेल। क्यों? क्योंकि आपके पास 15 दिन, और 15 दिन में मतलब कहने के बाद जैसे आप अभी 5 घंटे पढ़ रहे हो, 6 घंटे, उसको डबल कर दो। जब कोई व्यक्ति एक दिन पढ़कर भी पेपर में पास हो सकता है तो आप 15 दिन पढ़ करके क्या अच्छे अंक नहीं ला सकते? अभी भी आप यदि 15 दिन पढ़ लो, ऐसा नहीं है कि एक साल में आप कुछ नहीं पढ़े, कुछ ना कुछ तो आप पढ़ाई करते आ रहे होंगे। तो 15 दिन में आप यदि अच्छे तरीके से पढ़ लेते हो किसी भी टॉपिक को, वैसे भी मैं मोस्ट क्वेश्चन का सीरीज चला रहा हूँ फिजिक्स केमिस्ट्री का ऑलरेडी, कुछ वीडियो इंग्लिश की भी दे रहा हूँ, कुछ वीडियो आपको हिंदी का भी दे रहा हूँ, और ऐसे में 15 दिन अभी कंटिन्यू लगातार आपके लिए वीडियो लाता रहूंगा। मोस्ट इंपोर्टेंट चीजें, टॉप क्वेश्चन जो विगत वर्ष में पूछे गए हैं और आगे पूछे जाएंगे, तो ऐसे क्वेश्चन भी आपके लिए मैं लाता रहूंगा, आप लोग मेहनत करते रहें, ठीक है। लेकिन एक चीज मैं कहना चाहता हूं कि जो फेक चीजें हैं, फेक न्यूज से दूर रहें थोड़ा सा, क्योंकि आप लोग, मैं मानता हूं कि अभी भी 90% बच्चा लोग यही चाहते हैं कि पोस्टपोन्ड हो जाए, लेकिन मेरी राय जहां तक है, मैं आपको गारंटेड कहता हूं कि पोस्टपोन्ड होने का चांसेस 0% है, मेरे अकॉर्डिंग 0% है, और पोस्टपोन्ड नहीं होगा। इसलिए प्लीज मैं तो समर्थन नहीं करता हूं, क्योंकि मैं एक साल से कहता रहा हूं बच्चा लोग पढ़ो पढ़ो, आपके पास वक्त है, छुट्टी है घर में, 15 दिन की छुट्टी थी, घर में पढ़ो ना। आजकल सोशल मीडिया में इतना ज्यादा हर लोग गवर्नमेंट को ही दोष दोषारोपण लगाने में लगे रहते हैं। अरे यार, गवर्नमेंट को कब तक दोष दोगे? सबसे बड़ी गलती होती खुद की। आजकल आपके पापा मम्मी हर एक व्यक्ति को मोबाइल दे रखे हैं, सोशल मीडिया में अच्छे, इतने अच्छे टीचर मिल रहे हैं आपको, यूट्यूब पे मतलब लगभग लाखों टीचर ऐसे हैं, लाखों टीचर, एक नहीं लाखों टीचर जो आपको पढ़ा रहे हैं। कोई भी टीचर आप अपना लो और अच्छे तरीके से पढ़ाई करो, अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचर समझ लो, जो टीचर अच्छा पढ़ाई कर, करवाए उससे पढ़ लो। क्यों गवर्नमेंट को, स्कूल को दोषारोपण, सर मेरी कोर्स नहीं हुई, कौन कहता है कि आप मत पढ़ो, कौन कहता है मत पढ़ो, आपकी ही दोषारोपण है। इसलिए ये बिल्कुल कहना छोड़ दो कि पोस्टपोन्ड होगा, हैशटैग लगाओ, Twitter ट्वीट करो, ये मैं सपोर्ट नहीं करता। कारण है क्योंकि आपके पास वक्त था। मेरे साथ जितने बच्चे जुड़े हैं, मैं जुलाई से भी कह रहा था बच्चे लोग अभी पढ़ो, आपके पास 6 महीने, और 6 महीने बहुत होता है कोर्स। किसी बच्चे ने, आज मैंने देखा था एक कमेंट कि किसी बच्चे ने कहा हमारा अगस्त से कोर्स हो रहा है, फरवरी में हमारा एग्जाम हो रहा है, 6 महीने में ऐसे कैसे तैयारी कर सकते हैं? अरे आपके पास बहुत वक्त है, 6 महीने कम नहीं होता। 6 महीने में आप आईआईटी जेई लेवल की कोचिंग करके आप निकाल सकते हो। आपके पास बस आपको मेहनत करना होता है। आप 6 महीने अब इंटरटेनमेंट में गुजार दिए, आप मजाक में गुजार दिए, तो अब आपके साथ तो रोना हो गई। इसलिए पढ़ने वाले बच्चों से मैं यही दरख्वास्त करता हूं कि बस आपके पास 15 दिन हो, 15 दिन आप दिन रात मेहनत करो, अच्छे तरीके से कोशिश करो कि हम एक एक मिनट का सदुपयोग कर सकें। थोड़ा खेलना बंद कर दो, व्हाट्सअप चलाना बंद कर दो, थोड़ा सा दोस्ती यारी, फोन कॉल्स बंद कर दो, उतना समय आप अपनी किताब के साथ व्यतीत करो, रिएक्शन को बार बार रिपीट करो, जो याद नहीं हो रहा उसको लिख के याद करो, ठीक है। आप थ्योरम को थोड़ा सा एक बार दो बार डेरिवेशन लगाओ, लगा लगा करके पढ़ो। मैथ को कोशिश करो पाँच से छह घंटे, पाँच से छह घंटे तो नहीं हो पाएंगे, लेकिन चार घंटे मिनिमम मैथ पर टाइम दो। एक एक घंटे इंग्लिश हिंदी दे दो, एक एक घंटे भी हिंदी इंग्लिश आप दे रहे हो तो बहुत है। मोस्ट चीजें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाओ, क्वेश्चन बैंक के सोल्यूशन सॉल्व करो, ठीक है। परीक्षा अध्ययन, परीक्षा बोध आपके पास, उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लो, चैप्टर के लास्ट में ऑब्जेक्टिव उनको कर लो। आपके पास एक एक मिनट का वक्त होना चाहिए कि अब हमको ये पढ़े तो ये पढ़ना है, ठीक है। नाश्ता करने भी जा रहे हैं तो हमको तुरंत आकर के ये करना, ऐसा नहीं कि नाश्ता करने गए जाकर मीटिंग में बैठ गए अपने घर परिवार में, ऐसा नहीं। पंद्रह दिन के लिए सब कुछ छोड़कर मेहनत करो, आपके डेफिनेट अच्छे तरीके से, आप अभी तक कुछ नहीं पढ़े तो फेल तो नहीं होंगे, गारंटेड है, और अच्छे तरीके से आप नंबर भी ला सकते हो। पंद्रह दिन आपके लिए सोने का सुहागा है, मतलब अंत समय में आपका ही मेहनत रंग लाएगा। आप यदि किसी के भरोसे बैठ जाएंगे तो प्लीज फ्रॉड लोगों से भी बचें। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि फ्रॉड इस वर्ष होने वाला है, होने वाला है फ्रॉडगिरी, क्योंकि फेक पेपर से आप, आपसे पैसे ले लिए जाए, ले लिए जाएंगे। तो आप फेक पेपर भी अवगत रहें। कुछ चैनल वाले भी अभी से वीडियो डालना शुरू कर दिए हैं। मैं उन लोगों से, भाइयों से कहना चाहता हूं कि बच्चों को आप गुमराह ना करें, बल्कि बच्चों को मोटिवेट करें कि बेटा अब ऐसे पढ़ाई करना है, ताकि आप लोग भी समझ सके कि वाकई में यार हमारे भविष्य, मतलब हमारे एक यूथ की बात कर रहा हूं मैं, हम, हमारे जो छोटे भाई बहन हैं वो हमारी एक, अ, देश के या अपने मध्य प्रदेश के भविष्य हैं, तो उनकी ज़िंदगी बर्बाद ना करें। मैं इसलिए आप सभी से कहता हूं प्यारे भाई, प्लीज़ आप मेहनत करो और हमसे जितना भी हो सकता है हम आपको हेल्प करेंगे। चैनल में आपको वीडियो प्रोवाइड कराएंगे, बिल्कुल आप चिंता करने की जरूरत नहीं है। मिलते हैं प्यारे बच्चों की वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।